Hello friends, once again welcome back to my channel. मैं अमन और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Aman terrace garden. Friends, वैसे तो गर्मियों में लगाने के कई सारे ऐसे पौधे होते हैं जिनको लगा करके आप अपने घर garden को अच्छा सुंदर सा बना सकते हैं, लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे khushbudar podhe बताने वाला हूं, यानी कि उनके फ्लावर्स में इतनी ज़्यादा फ्रेगनेंस होती है, इतनी ज़्यादा खुशबू होती है, जिनको लगाने के बाद में गर्मियों में आपके garden में हरियाली के साथ साथ खुशबू भी बहुत ज़्यादा आने वाली है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और दिखाते हैं कि वो कौन-कौन से plant है जिनको अभी-अभी आप लगाते हो तो वो आपके garden में ढेर सारे फूलों के साथ में अच्छी-अच्छी खुशबू भी भर देंगे, जिससे कि आपका garden पूरा फूलों से महक जाएगा और ग्रीनरी भी आपको garden में ऐड करते रहेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको आगे भी देखने को मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से plant हैं खुशबू वाले। फ्रेंड्स, वीडियो की शुरुआत में जो सबसे पहला मैं आपको plant दिखाने वाला हूँ खुशबू वाला, जिसमें से बेहद अच्छी खुशबू के साथ साथ में काफ़ी सुंदर से फ्लावर भी प्रोड्यूस होते हैं, तो वो होता है हमारा मोगरे का plant. देख सकते हैं आप कितने ज़्यादा खूबसूरत इसमें फ्लावर्स ब्लूम किए हुए हैं और कहीं ज़्यादा इसमें कलियाँ भी बन रही हैं। और मोगरा जो plant होता है वो समर में काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग करता है और समर सीज़न इसका फ्लावरिंग सीज़न होता है। तो इस समय आप अपने garden में खुशबू वाले plant के रूप में मोगरा के प्लांट्स को ज़रूर ऐड कर सकते हैं। बात करो इसको लगाने की तो छोटी से छोटी कटिंग इसकी बड़ी आसानी से लग जाती है। इवन किसी भी नर्सरीज़ में ये तीस से चालीस रुपये में आपको बड़ी आसानी से मिल जाता है। यदि आप गवर्नमेंट नर्सरीज़ में ट्राई करोगे तो आपको बीस बीस रुपये में भी इसके plant बड़ी आसानी से मिल सकते हैं। तो गर्मियों की सीज़न में फ्रेंड्स आपने मोगरा के प्लांट्स को अपने garden में ज़रूर ऐड कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छी खुशबू के साथ साथ में ढेर सारे फ्लावर्स भी प्रोड्यूस करता है और ये एज ए बेल के रूप में भी चलता है और एज ए बुश के रूप में भी चलता है। तो जिस तरीके से आप इसको चलाना चाहते हैं इस तरीके से अपने garden में इसको सेट कर सकते हैं। मेरे garden में ज़्यादा स्पेस नहीं है इसलिए मैं इसको एज ए बुश बनाना चाहता हूँ। तो आप इसकी समय समय पर पिंचिंग करते रहेंगे तो ढेर सारी मल्टीपल ब्रांचेज निकलेगी और काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत आपके garden में बना रहेगा। कई सारे नामों से इसको जानते हैं, बेला, मोगरा, मोतिया और भी कई नामों से इसको जानते हैं। तो समर सीज़न में आप khushbudar plant के रूप में अपने garden में बेला के plant को ज़रूर ऐड कीजिएगा। उसी के बाद में फ्रेंड्स अगला जो plant मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जिसको भी आप अपने garden में लगा करके अपने garden में ढेर सारी खुशबू को ऐड कर सकते हैं, वो होता है हमारा रजनीगंधा का plant, जिसे कि इंग्लिश में ट्यूबरोज़ भी कहते हैं।
इस plant को बल्ब से लगाया जाता है और समर सीज़न में ये भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करता है। और एक बल्ब यदि आप इसका लगाते हो तो कुछ ही समय में मल्टीप्लाई होकर के ढेर सारे बल्ब बन जाते हैं। और ये जो इस तरीके से स्टिक निकलती हैं, इसी में फ्लावरिंग होती है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये इसमें भी दो स्टिक मेरे भी निकली हुई हैं और ढेर सारी कलियाँ भी इसमें बन रही हैं, तो बहुत जल्दी इसमें फ्लावरिंग भी होने वाली है। हालांकि एक बार ये फ्लावरिंग कर चुका है, लेकिन ये दोबारा फ्लावरिंग पर आने वाला है क्योंकि इसके टॉप पर काफ़ी ज़्यादा कलियाँ बन रही हैं। तो इस plant को भी आप छोटे-छोटे बल्ब से ग्रो कर सकते हैं और किसी भी ऑनलाइन शॉप से या फिर किसी भी नर्सरी वगैरह से इसके 30 से 40 रुपये में आपको कोई भी अच्छा हेल्दी सा बल्ब मिल जाए तो आप वहाँ से ला करके इस plant को अपने garden में ग्रो कर सकते हैं समर सीज़न में, क्योंकि ये ये फ्लावर जो होता है ये सिर्फ समर सीज़न में ही फ्लावरिंग करता है और खुशबू काफ़ी अच्छी होती है। इसके जब फ्लावर्स ब्लूम करते हैं तो काफ़ी सारी खुशबू आपके garden को काफ़ी ज़्यादा सुंदर सा बना देती हैं। तो समर सीज़न में आप रजनीगंधा के फ्लावर्स को भी ऐड कर सकते हैं अपने garden में एज ए खुशबू के पर्पज़ से। फ्रेंड्स, खुशबूदार plant की लिस्ट में जो अगला plant मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ, बहुत ही खूबसूरत सा plant होने वाला है, वो होता है ये रोज़। इसकी आजकल कई सारी वैरायटीज़ आती हैं। ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये इसकी मिनिएचर वाली वैरायटी है, यानी कि छोटे-छोटे बंचेस में फ्लावर्स ब्लूम करते हैं और देख सकते हैं आप कितनी सारी इसमें कलियां बन रही हैं और कितने ज़्यादा इसमें फ्लावर्स भी ब्लूम किए हुए हैं। तो इस plant को भी आप अपने garden में लगा सकते हैं, जो कि समर सीज़न में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करता है और खुशबू तो रोज़ की काफ़ी अच्छी होती है और रोज़ तो फूलों का राजा भी होता है, तो काफ़ी अच्छी इसमें फ्रेगरेंस होती है जो आपके garden में खुशबू को भर देगा। छोटी-छोटी कटिंग से भी इसको ग्रो कर सकते हैं, इवन नर्सरी से भी इसको ख़रीद सकते हैं। देसी वाली वैरायटी के रोज़ यदि आप ख़रीदेंगे तो बहुत सारी खुशबू आपके garden में ऐड होती रहेंगी। छोटी-छोटी कटिंग से इनको लगाना बड़ा आसान होता है और गवर्नमेंट नर्सरी में आप देसी वाले plant को 20 से 30 रुपीज़ में परचेज़ कर सकते हैं। इवन हाइब्रिड वाले भी आते हैं जो कि सेवेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ में आपको बड़ी आसानी से मिल जाएंगे। तो किसी भी वैरायटी के गुलाब के plant को ला करके आप समर सीज़न में अपने garden में ज़रूर ऐड कीजिएगा ताकि आपके garden में ढेर सारी खुशबू आती रहे। उसके बाद फ्रेंड्स, अगला जो plant मैं आपको दिखाने वाला हूँ जो कि अपनी अच्छी खासी खुशबू के लिए जाना जाता है, वो होता है हमारा बटर कप का plant. देख सकते हैं आप इसमें येलो कलर के छोटे-छोटे फ्लावर्स ब्लूम करते हैं, दिखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और समय के साथ में ढेर सारे मल्टीप्लाई भी हो जाते हैं। ये जो आप फ्लावर्स देख रहे हैं ये फ्लावर्स सूख जाने के बाद में नीचे ढेर सारे सीड बनाता है जो कि हवा के साथ यहाँ वहाँ गिर करके काफ़ी ज़्यादा प्लांट्स आपके एज ए फ्री में बना करके ये रेडी कर देगा और ढेर सारे फ्लावर्स आपके garden में प्रोड्यूस कर देगा। और खुशबू तो इतनी इसकी अच्छी होती है कि पोलिनेटर, पोलिनेटर्स वगैरह इसकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। तो यदि आपके garden में कोई plant हो या ना हो, बट इस बटर कप के प्लांट्स को आप समर सीज़न में ज़रूर ग्रो कीजिएगा क्योंकि इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा फ्लावर्स आपके garden में खिलते हैं, क्योंकि पोलिनेटर्स काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। तो समर सीज़न में आप इस plant को भी ज़रूर ग्रो कीजिएगा। बात करूँ इसको भी ख़रीदने की, तो ये भी 20 से 30 रुपये में आपको किसी भी नर्सरीज़ में बड़ी आसानी से मिल जाता है। तो बटर कप के plant को समर सीज़न में ज़रूर ग्रो कीजिएगा अपने garden में खुशबू को ऐड करने के लिए।
उसी लिस्ट में फ्रेंड्स अगला जो हमारा plant होता है जो कि अच्छी खासी खुशबू के लिए जाना जाता है तो वो होता है हमारा देसी हिबिस्कस, जो कि आजकल कई सारी वैरायटीज़ में आते हैं और डिफरेंट डिफरेंट कलर पैटर्न में भी आने लगे हैं। तो ये देख सकते हैं आप, ये इसकी पिंक वाली वैरायटी है, लाइट पिंक कलर की, काफ़ी ज़्यादा खुशबू भी इसमें आती है देसी वाली वैरायटी में। हाइब्रिड वैरायटी की मैं बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि उसमें फ्रेगनेंस बहुत ही कम आती है या फिर कह लीजिए कि नहीं आती है, बिल्कुल भी नहीं आती है। ये जो आप हाई ये देसी वाली वैरायटी के देख रहे हैं, इनमें काफ़ी अच्छी खुशबू आती है और ढेर सारी कलियाँ भी इसमें बन रही हैं। तो हिबिस्कस के plant को भी आप इस समय लगा सकते हैं अपने garden में, जो कि काफ़ी अच्छी खुशबू के साथ साथ में ढेर सारे फ्लावर्स आपके garden में प्रोड्यूस करता रहेगा। बात करो इसको लगाने की तो छोटी से छोटी कटिंग इसकी बड़ी आसानी से लग जाती हैं। लगभग पाँच से सात इंच की भी यदि आप कटिंग लेंगे तो ढेर सारे प्लांट्स अपने garden में बना करके रेडी कर लोगे। पिंच करते करते plant को काफ़ी ज़्यादा बुशी आप बना सकते हैं और कई सारे कलर पैटर्न्स में आते हैं और गवर्नमेंट नर्सरी में इसके plant ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में बड़े आसानी से मिल जाते हैं देसी वाली वैरायटी के। तो समर सीज़न में आप गुड़हल के प्लांट्स को भी अपने garden में ज़रूर ऐड कीजिएगा। और ये देख सकते हैं इसकी वेरिएशन वाली वैरायटी जो कि बिल्कुल प्योर वाइट कलर की इसकी लीव्स होती हैं और रेड कलर के इसमें छोटे छोटे फ्लावर्स ब्लूम करते हैं और यहाँ पर इसकी कलियाँ भी बनना स्टार्ट हो गई हैं। तो समर सीज़न में आप हिबिस्कस के plant को या फिर गुड़हल के plant को अपने garden में ज़रूर ऐड कीजिएगा एज ए खुशबू के पर्पज़ से। तो फ्रेंड्स खुशबूदार plant की बात हो तो फिर आप ओलियंडर को कैसे डिनाई कर सकते हैं, यानी कि जो कनेर के plant होते हैं जिनको भी आप अपने garden में ऐड कर सकते हैं, समर सीज़न में ये भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। देख सकते हैं आप कितने खूबसूरत से इसकी plant में ग्रोथ आई हुई है, क्योंकि ये कुछ समय पहले मैंने ही इन सभी प्लांट्स को प्रून कर दिया था, जैसे कि इनमें फ्लावर्स तो ब्लूम नहीं कर रहे हैं लेकिन ग्रोथ काफ़ी अच्छी कर रहा है plant और ये काफ़ी जल्दी फ्लावरिंग भी करने वाला है। तो इसको भी आप छोटी छोटी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, इनको आप सीड से भी ग्रो कर, कर सकते हैं। फ्लावर्स मेच्योर होने के बाद में ढेर सारे सीड से बनाते हैं देसी वाली वैरायटी के। इसके मेरे पास में चार कलर हैं, तो कोई भी कलर वैरायटी के कनेर के प्लांट्स ला करके आप इस समय अपने garden में ग्रो कर सकते हैं। फुल सनलाइट में बड़े अच्छे से फ्लावरिंग करता रहेगा और ढेर सारे फ्लावर्स और खुशबू आपके garden में ऐड करता ही रहेगा। उसके बाद फ्रेंड्स यदि आपके अपने garden में भीनी भीनी खुशबू अच्छा लगती है और बहुत ही अच्छे आपके garden को बनाती हैं तो आप चंपा के plant को लगा सकते हैं। ये है मेरा नाग चंपा का plant. कई सारे फ्रेंड्स कहते हैं कि इस फ्लावर्स में खुशबू नहीं आती हैं, लेकिन यदि आप इसमें ध्यान से देखेंगे तो इसमें भीनी भीनी सी खुशबू आती है जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती हैं और बहुत ही खुशबूदार आपके garden को बना देती हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये नाग चंपा इसलिए कहते हैं क्योंकि इसकी पत्तियों का शेप बिल्कुल नाक की तरह होता है। इसी में एक आता है देसी चंपा जो इस तरीके से होता है और इसमें भी वाइट एंड हल्के से येलो का टेक्सचर लिए फ्लावर्स होते हैं जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत होते हैं और खुशबू भी आपके garden में वो ऐड करते रहते हैं। इसको भी लगाने की बात करूँ तो छोटी छोटी कटिंग से बड़ी आसानी से लग जाती हैं। मैंने भी कुछ समय पहले कुछ कटिंग्स लगाई थी, उनका अपडेट भी मैं आपको देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये कुछ समय पहले मैंने अपने मदर plant की प्रूनिंग की थी, उसी की कटिंग्स को मैंने यहाँ पर ग्रो कर दिया था। दो कटिंग लगाई थी और दोनों ही मेरी सक्सेसफुल हो गई हैं और देख सकते हैं आप न्यू न्यू इसमें पत्तियाँ भी ग्रो होने लगी हैं। तो चंपा के plant को आप पूरे ही साल में कटिंग से कभी भी लगा सकते हैं और ढेर सारे खुशबू और फ्लावर्स अपने garden में इससे ले सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, आप अगला जो plant अपने garden में खुशबूदार लगा सकते हैं, यदि आपके garden में काफ़ी ज़्यादा स्पेस है या फिर आपके एंट्रेंस द्वार पर काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, तो आप इस plant को लगा सकते हैं, जो कि होता है अपना मधुमालती का plant. ये क्योंकि एज ए बेल के रूप में ग्रो करता है तो आप इसको बेल भी चला सकते हैं और आजकल इसकी हाइब्रिड वाली वैरायटीज़ भी आने लगी हैं, जो कि गमलों के लिए सफिशिएंट है और एज ए बुश में फ्लावरिंग करती हैं। तो देख सकते हैं आप, ये तो मेरा बेल वाला ही है और मैं भी इसको बुश बनाना चाहता हूँ। छोटी छोटी कटिंग से बड़े आसानी से ग्रो हो जाते हैं और इसमें भी एकदम बंचेस में फ्लावरिंग करते हैं, जिसको भी कई नामों से जाना जाता है, एज ए रंगून क्रीपर, झुमका बेल, मधुमालती और भी कई नामों से जाना जाता है। तो छोटी छोटी कटिंग से आप इसको लगा करके अपने garden में काफ़ी ज़्यादा खुशबू को ऐड कर सकते हैं। और यदि अपने घर के एंट्रेंस पर इसको लगाते हो तो पूरे ही घर में आपके इसमें plant की खुशबू को ऐड करते रहेंगे। और इस तरीके से यदि इसकी ब्रांचेस को कट करते रहेंगे, इसकी टिप रनिंग करते रहेंगे, तो इसकी मल्टीपल ब्रांचेस निकलेगी और ढेर सारे फ्लावर्स आपके garden में प्रोड्यूस करता रहेगा। तो ज़्यादा खुशबू लेने के लिए आप अपने garden में इस plant को ज़रूर लगाइएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, आप अपने garden में गिलाइडा के plant को भी ऐड कर सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा खुशबू देने के साथ साथ में कलर कलर के फ्लावर प्रोड्यूस करते हैं। देख सकते हैं आप, ये जो मेरे हाथ में है ये बिल्कुल रेड कलर का है, जो पूरा ही फ्लावर रेड कलर का है और इसमें थोड़ा सा येलो का टेक्सचर है बॉर्डर पर और ये येलो एंड रेड का मिक्स वाला है, जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और ये जो है बिल्कुल प्योर येलो कलर का है। तो कई सारे कलर पैटर्न्स में आते हैं और इसमें पिंक कलर भी है जो कि आज खिला नहीं है। तो कोई भी कलर वैरायटी के प्लांट्स ला करके आप अपने garden में ग्रो कर सकते हैं समर सीजन में। पिटूनिया को भी लगा सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी खुशबू के साथ साथ में ढेर सारे फ्लावर्स भी आपके garden में बनाते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, वैसे तो कई सारे plant होते हैं जो खुशबूदार plant की लिस्ट में आते हैं और आप उनको समर सीजन में लगा करके अपने garden में ढेर सारे plant की खूबसूरती, खुशबू और plant अपने garden को हरा भरा बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही और अगले प्लांट्स में फिर कभी किसी वीडियो में दिखाऊंगा आपको जिन प्लांट्स को लगा करके आप अपने garden में खुशबू के साथ साथ हरियाली भी ऐड कर सकते हैं और अपने garden को खूबसूरत और रंग बिरंगा बना सकते हैं और गर्मियों में अपनी gardening को एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएगा। वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर इसको शेयर कीजिएगा ताकि समर सीज़न में वो भी अपनी gardening को अच्छे से एंजॉय कर सकें और इन खुशबूदार प्लांट्स को लगा करके अपने garden को महका सकें।